Hello students, welcome to Magnet Brains. हम आ गए फिर अपनी बुक कृतिका भाग एक का सेकंड चैप्टर। कल हम आपको फर्स्ट चैप्टर समझा चुके हैं और उनके प्रश्नोत्तर भी सॉल्व करा चुके हैं। ये जो हम सेकंड चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, इनकी राइटर हैं मृदुला गर्ग जी। तो मृदुगल मृदुला गर्ग जी ने जो ये चैप्टर लिखा है, mere sang ki auraten, मतलब उनके परिवार में उनके साथ साथ जो औरतें रहीं उनके बारे में, उनकी नानी, परदादी, माँ और फिर उनके साथ उनकी बहनें, ये जितनी भी औरतें रहीं इन सब के बारे में इस चैप्टर में उन्होंने समझाया है। इनके साथ उनके रिश्ते कैसे रहे या उन्होंने इनके साथ क्या-क्या चीज़ें सीखी, ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में हमको एक एक करके मृदुल, मृदुला गर्ग जी ने हमको बताई हैं। याद रखिए, जब इस तरीके के चैप्टर आते हैं, जो उन्होंने इन्होंने लिखा बहुत बड़ा था, लेकिन उसका एक अंश ही हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है। तो ये जो अंश प्रस्तुत किया है, इसमें ये चीज़ जब इस तरीके के पार्ट आते हैं तो ये अधूरे रहते हैं, कहाँ से शुरू हो रहे हैं कहाँ ख़त्म हो रहे हैं, कुछ ऐसा नहीं रहता। लेकिन तब भी जो ये पार्ट शुरू हुआ है, इन्होंने अपनी नानी के साथ में से शुरू किया है और साथ में जब इन्होंने स्कूल में पढ़ रही थी, कैसे कैसे क्या हो रहा था, ये सारी चीज़ें इन तक पहुंची हैं और इन्होंने बताई हैं। लेकिन एक चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिएगा, इनमें बहुत सारी लेडीज़ हैं, इनकी बहनें हैं, इनके भाई हैं, उन्होंने कौन-कौन सा प्रोफेशन लिया या किस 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 तरीके से उनके प्रोफेशन या उनकी शादियां, जो कुछ भी रहा, वो सब चीज़ों के बारे में बताया गया है। तो इसलिए चैप्टर को केयरफुली समझिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस आएंगे वो आपको बहुत केयरफुली करने होंगे, क्योंकि इस बार आपके एग्जाम में जो आ रहे हैं वो एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं। तो ये चैप्टर चैप्टर आपका रीड करना बहुत ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपने एक बार भी चैप्टर रीड करने में ज़रा सी भी ढिलाई करी कि हम चैप्टर हम चलो नहीं करते, हम क्वेश्चन आंसर पढ़ लेंगे हो जाएगा, नहीं, आपका चैप्टर पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चन आते हैं तो वो चैप्टर के बीच से कहीं पर भी से लिए जा सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं इस चैप्टर में मृदुला गर्ग जी ने अपने और अपने परिवार में और उनके साथ जो औरतें रहीं उनके बारे में क्या कहा है। तो पहला क्या है, प्रस्तुत संस्मरण लेखिका मृदुला गर्ग द्वारा लिखा गया है। संस्मरण मतलब किसी चीज को जब हम याद करके लिखते हैं, यानी हमारे साथ घटित तो हो चुकी है और फिर उन यादों से निकाल के हम उन्हें कुछ पन्नों पर लिखते हैं, उनको सजीव करने की कोशिश करते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं, हमारे संस्मरण। याद रखिएगा, ये आप ये गद्य की एक विधा है संस्मरण।
क्या है? इसमें लेखिका ने अपने परिवार की औरतों के व्यक्तित्व और स्वभाव पर प्रकाश डाला है कि मतलब उनके परिवार में जो जो औरतें रहीं उनका कैसा व्यक्तित्व रहा है, कैसे कैसे अपने अपने वर्क प्लेस में उन लोगों ने काम किया, चाहे घर हो चाहे बाहर हो, उन्होंने किस तरीके से काम किया। लेखिका ने अपनी नानी के बारे में बहुत कुछ सुन रखा था। लेखिका की नानी अनपढ़, परंपरावादी और पर्दा प्रथा वाली औरत थी। उनके नाना ने तो विवाह के बाद कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से बैरिस्ट्री पास की और विदेशी शान शौकत की जिंदगी बिताने लगे, परंतु नानी पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा। क्या उन्होंने सबसे पहले शुरू किया अपने परिवार की सबसे बड़ी जो सम्माननीय सदस्य थी उनकी नानी। उनकी नानी के बारे में उन्होंने सिर्फ सुना था। क्या सुना था कि वो बहुत ही परंपरावादी लेडी थी, लेकिन नाना क्या थे, उन्होंने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से बैरिस्ट्री की और विदेशी शान शौकत के उसमें आ गए थे। मतलब विदेशी जो चमक धमक रहती है वो सब उनके ऊपर हावी था और वो वैसे ही जीवन व्यतीत करते थे। मगर नानी इसके जस्ट विपरीत थी, वो हिंदुस्तानी परंपराओं से बंधी और उन परंपराओं को पालन करने वाली औरत थी। अब क्या, अतः नानी ने अपनी पुत्री की शादी की जिम्मेदारी अपने पति के एक मित्र स्वतंत्रता सेनानी प्यारेलाल शर्मा को सौंप दी कि वे अपनी बेटी की शादी आज़ादी के सिपाही से करवाना चाहती थी। तो क्या हुआ, अब जो नाना जी थे वो विदेश विदेशी शान शौकत से ज़्यादा करते थे, तो उन्हें विश्वास नहीं था कि अगर मैंने अपनी बेटी की शादी अपने पति के हाथ में सौंप दी कि तुम उसके लिए लड़का ढूंढो, तो वो ज़रूरी कोई ब्रिटिशर या कोई बाहर अपने जैसा ही लड़का ढूंढ लाएंगे। तो इन्होंने इसके जस्ट विपरीत क्या किया, इनके पति के एक मित्र थे, उन वो मित्र क्या थे, स्वतंत्रता सेनानी थे, तो उनसे बोला कि मेरी बेटी के लिए एक ऐसा लड़का ढूंढिए जो अपने देश के प्रति समर्पित हो, अपने देश को ज़्यादा सम्मान करता हो, क्योंकि उस समय देश क्या था, परतंत्र था, अंग्रेजों के अधीन था। तो अंग्रेजों के अधीन होने की जगह तो वहाँ पर जो स्वतंत्रता सेनानी थे वो क्या करते थे, हमेशा ऐसे लोगों के साथ उनका रहता था कि जो देश के प्रति समर्पित रहें। तो ऐसे ही व्यक्ति को वो अपनी पुत्री के लिए ढूंढना चाहते थे, यानी कि मृदुला गर्ग की माँ के लिए पति, यानी मृदुला गर्ग के पिता, ऐसे। तो अब यहाँ पर हम क्या आ गए, अतः लेखिका की मां की शादी एक स्वतंत्रता सेनानी से हुई। जब सौंपा गया तो उनकी शादी भी एक स्वतंत्रता सेनानी से हुई। वे अब खादी की साड़ी पहना करती थी जो उनके लिए असहनीय थी। लेखिका ने अपनी मां को कभी भारतीय मां जैसा नहीं देखा। कहने का मतलब है कि वो खादी की साड़ी पहनती थी। भाई स्वतंत्रता सेनानी की वाइफ है तो जाहिर सी बात है स्वदेश में बना हुआ कपड़ा पहनेंगी, तो मगर वो उनको ज़्यादा पसंद नहीं था। लेकिन लेखिका ने क्या बताया कि मैंने अपनी माँ को कभी अपनी माँ की तरह नहीं देखा। क्यों, आगे देखते हैं।
वे घर परिवार और बच्चों के खान पान आदि में ध्यान नहीं देती थी। भारतीय माँ कैसी होती है कि वो अपने बच्चे, परिवार, घर, पति सबके तरफ ध्यान देती है, लेकिन लेखिका की जो माँ यानी मृदुला गर्ग की जो बेटी थी वो इन सबसे बिल्कुल हटके थी, इन सब चीज़ों पे कभी भी ध्यान नहीं देती थी। उन्हें पुस्तकें पढ़ना और संगीत सुनने का शौक था। उनमें दो गुण मुख्य थे, पहला कभी झूठ ना बोलना और दूसरा वो एक एक की गोपनीय बात को दूसरे पर जाहिर नहीं होने देती थी। मतलब दो बातें जो मृदुला गर्ग जी को अपनी माँ में बहुत अच्छी लगती थी, वो पहली क्या थी कि वो कभी झूठ नहीं बोलती थी और किसी के सीक्रेट को किसी दूसरे को नहीं बताती थी। अगर आपने उनसे सीक्रेट बोल दिया है तो वो अपने पास ही रखती थी, वो किसी दूसरे को शेयर नहीं करेंगी। इसी कारण उन्हें घर में आदर तथा बाहर वालों से दोस्ती मिलती मिलती थी। लेखिका की परदादी को लीक से हटकर चलने का शौक था। उन्होंने मंदिर में जाकर विनती की कि उनकी पतोहू का पहला बच्चा लड़की हो। अब क्या हुआ, शादी करके वो घर आ गई। कौन? मृदुला गर्ग की माँ। उनके बारे में बता रही हैं, लेखिका की जो माँ है वो शादी करके आई, अब ये हो गई, लेकिन अब उनकी जो परदादी थी यानी दादी की दादी, ठीक है, जो उनके पिताजी थे, उनकी माँ की जो सास थी, उन्होंने उन्होंने बस ये मांगा कि हमारी पतोही यानी पौत्र वधू की जो पहली औलाद हो वो लड़की हो। मोस्टली क्या होते हैं, लड़क बोलते हैं कि हमारी पहली औलाद लड़का होना चाहिए, वो भी उस समय के ज़माने में। उन्होंने क्या मंदिर मंदिर में जाकर विनती मांगी कि मेरी पहली औलाद यानी मेरी पतोहू की पहली औलाद जो है वो क्या होनी चाहिए, लड़की होनी चाहिए। उनकी यह बात सुनकर लोग हक्के बक्के रह गए। ईश्वर ने उनके घर में पूरी पांच कन्याएं भेज दी। कहने का मतलब उन्होंने पहली औलाद कन्या मांगी थी, लेकिन भगवान ने उनके घर में एक के बाद एक पांच कन्याएं यानी कि लेखिका और उनकी चार बहनें, टोटल मिलाकर पांच बहनें उनकी थी। एक घर एक बार घर में सभी लोग घर से बाहर एक बारात में गए हुए थे। घर में जागरण था, अतः लेखिका की दादी शोर मचने की वजह से दूसरे कमरे में जाके सो गई। तो क्या हुआ कि एक दिन कहीं बाहर चले गए और घर में जागरण चला था, शोर था, तो दादी जो है वो अपना कमरा छोड़ के कहीं दूस, दूसरे कमरे में जाने जाकर सो गई जाके। तभी चोर ने सेंध लगाई और उसी कमरे में घुस आया। अब क्या हुआ, जिस कमरे में दादी सो रही थी उसी कमरे में सेंध लगा के चोर घुस गया। परदादी की नींद खुली, उन्होंने चोर से एक लोटा पानी मांगा। अब जब उनकी नींद टूटी तो उन्होंने कहा कि भैया मुझे एक लोटा पानी लाकर दे दो। बूढ़ी दादी ने हट के आगे चोर को झुकना पड़ा और वह कुएं से पानी ले आया। अब दादी पीछे पड़ गई, नहीं भाई पानी लाके दो, पानी लाके दो। तो बेचारा चोर भी हताश हो गया, जाके वो कुएं से भर के एक लोटा पानी लाके दादी को दे दिया।
पर दादी ने आधा लोटा पानी खुद पिया और आधा लोटा पानी चोर को पिला दिया और कहा कि अब हम माँ बेटे हो गए हैं। यानी कि एक ही जूठा खाने से उन्होंने क्या रिश्ता बना लिया चोर के साथ। पहले तो वो लोटा पानी भर के लेकर आया, आधा लोटा दादी ने खुद पिया और फिर आधा क्या किया, आधा चोर को पिला दिया और कहा कि जो है अब हम लोग क्या हो गए हैं, माँ बेटे हो गए हैं, क्योंकि जूठा खाने के कारण उन्होंने इसको एक संबंध में बांध दिया। अब तुम चाहे चोरी करो या खेती करो, उनकी बात मानकर चोर चोरी छोड़कर खेती करने लगा। अब उन्होंने कहा तुमको चोरी करनी है चोरी करो, खेती करनी है खेती करो। अब जब माँ और बेटे का रिश्ता हो गया तो भाई वो भी बड़ा आत्मसम्मान वाला व्यक्ति था, उसने भी क्या किया, उस घर में चोरी नहीं करी और हमेशा के लिए चोरी छोड़ दी और खेती बाड़ी करने लगा। लेखिका की बहनों में कभी इस हीन भावना की बात नहीं आई कि वो एक लड़की है। पहली लड़की जिसके लिए परदादी ने मन्नत मांगी थी वह मंजुला भगत थी। दूसरे नंबर की लड़की खुद लेखिका मृदुला गर्ग थी। घर, घर का नाम उन्माद था, घर का नाम उमा था। तो यहाँ पर क्या बताया गया कि जो है उन्होंने इतनी पांच भाई लड़कियां होने के कारण उनके अंदर कभी भी इस बात की हीन भावना नहीं आई कि इतनी सारी लड़कियां हैं। वो बड़ा ही गर्व करती थी कि वो लड़कियां हैं। तो जो मन्नत मांगी गई उसमें जो पहली लड़की आई वो क्या थी, हमारी मंजुला भगत थी। दूसरे नंबर पे खुद मृदुला गर्ग थी जिनके घर का नाम क्या था, उमा। तीसरी बहन का नाम चित्रा और उसके बाद रेणु और अचला नाम की बहनें थी। याद रखिए, आपको ये नाम याद रखने पड़ेंगे क्योंकि ये नाम पूछे जा सकते हैं आपसे। इन पांचों बहनों के बाद एक भाई राजीव था, अभी इनके बारे में भी बताया जाएगा आपको। तो याद रखिए, पहला मंजुला, दूसरा मृदुला, तीसरी चित्रा, उसके बाद में चौथी रेणु और अचला, और जो छठे नंबर पे उनके बाद भाई आया वो था राजीव। तो ये पूरे टोटल छह बच्चे थे जिनके बारे में अब हम आगे पढ़ेंगे। लेखिका का भाई राजीव हिंदी में और अचला अंग्रेज अंग्रेजी में लिखने लगी और रेणु विचित्रा स्वभाव की थी। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बताया, राजीव किसमें लिख रहा था, हिंदी में, और अचला अंग्रेजी में। लेखिका मतलब लिखने का मतलब क्या होता है, लेखिका। जैसे मृदुला गर्ग हिंदी की लेखिका है, उसी तरह राजीव ने क्या चुना, हिंदी, और उनकी जो बहन थी अचला, उन्होंने क्या सुना कि वो अंग्रेजी यानी अंग्रेजी इंग्लिश लिटरेचर में लिखेंगी। स्कूल अब उनकी जो उसके बाद वाली बहन थी रेणु, वो कुछ विचित्र ही स्वभाव की लड़की थी, यानी कि उनका स्वभाव बाकी सभी से एकदम डिफरेंट था। क्या था? स्कूल से वापसी के समय गाड़ी में बैठने से इनकार कर देती थी और पैदल चलकर ही पसीने में तर होकर घर आती थी। यानी वो मना कर देती थी कि मैं अब गाड़ी से नहीं जाऊंगी। स्कूल से लेके घर तक का रिश्ता, जो जितना भी रास्ता होता था वो पैदल तय करती थी और पूरी तरीके से पसीने में भीग के तरबतर होके घर पहुंचती थी। उनके विचार से सामंतवादी व्यवस्था के खिलाफ थे। सामंतवादी मतलब जो उनके क्या कहते हैं, आपको कहते हैं ना कि किसी पे शासन करना, उसको सामंतवादी, तो वो आप किसी पे जो शासन कर रही संस्था होती थी उनका साथ देना वो अच्छा नहीं समझते थे। और ये कार वगैरह ये सारी लेविश लाइफ जो है वो सामंतवादी जो व्यवस्था थी वो उसके स्वरूप में वो मानती थी, इसलिए वो कार का इस्तेमाल नहीं करती थी। वह बीए पास करना भी उचित नहीं मानती थी। लेखिका की तीसरी बहन चित्रा को पढ़ने में कम और पढ़ाने में अधिक रुचि थी। अब जो उनकी तीसरी बहन थी चित्रा, उनका क्या था, वो पढ़ने में कम विश्वास रखती थी और पढ़ाने में ज्यादा। इस कारण उनके शिष्यों से उनके कम अंक आते थे। कहने का मतलब जो वो शिष्यों को पढ़ाती थी उनके अंक ज्यादा आते थे और खुद चित्रा के अंक क्या हो जाते थे, अंक मतलब नंबर्स, शिष्यों के नंबर्स ज्यादा आते थे और खुद चित्रा के जो नंबर्स होते थे वो कम आते थे। उसने अपनी शादी के लिए एक, एक लड़का पसंद करके ऐलान किया कि वह शादी करेगी तो उसी से करेगी और उसी के साथ उसकी शादी हुई। मतलब चित्रा ने जो है एक लड़का पसंद किया और उसने डिसाइड कर लिया कि मैं इसी के साथ शादी करूंगी और एंड में उसने उसी के साथ ही शादी करी। अचला सबसे छोटी बहन पत्रकारिता और अर्थशास्त्र की छात्रा थी। जो सबसे छोटी बहन थी वो क्या थी, पत्रकारिता यानी कि पब्लिकेशन हाउस जहां पे हम पब्लिश करते हैं आपका, वहां पर, और अर्थशास्त्र की जो है वो छात्रा थी। उसने पिता की पसंद से शादी कर ली थी और उसे भी लिखने का रोग था। सभी ने शादी का निर्वाह भली भांति किया। कहने का मतलब है सभी, अब उसने पिता की मर्जी से शादी करी और सबकी शादी हो गई। सभी ने अपनी शादियों का निर्वाह बहुत अच्छी तरीके, मतलब शादी के रिश्ते को बहुत अच्छी तरीके से निभाया, समझा, किया और जितने कर्तव्य होते हैं उन सब का पालन किया। लेखिका शादी के बाद बिहार के एक कस्बे डालमिया नगर में रहने लगी। अब अब मृदुला जी अपने बारे में बता रही हैं कि जब मेरी शादी हुई तो कहाँ पर आ गई वो, बिहार के एक कस्बे, कहाँ, डालमिया नगर में। वहीं पर वहाँ की औरतों के साथ उन्होंने नाटक भी किए, मतलब स्टेज शोज जो होते थे वो उन्होंने किए। इसके बाद मैसूर राज्य के कस्बे बागल बागलकोट में रही। वहां लेखिका ने अपने बलबूते पर प्राइमरी स्कूल खोला, जिसमें उनके और अन्य अफसरों के बच्चों ने अपनी पढ़ाई की तथा भिन्न-भिन्न शहरों के अलग-अलग विद्यालयों में दाखिला लिया। अब उसके बाद वो कहाँ आ गई, मैसूर के बागलकोट में। वहां पर उन्होंने एक प्राइमरी स्कूल खोला, जिसमें सिर्फ क्या होता था, उनके ही बच्चे नहीं पढ़ रहे थे, जिसमें उनके बच्चे यानी खुद मृदुला जी के बच्चे भी पढ़ रहे थे और उनके अफसरों के जो बच्चे थे वो भी आकर उस विद्यालय में पढ़ रहे थे। और वो विद्यालय इतना सक्सेसफुल रहा कि आगे चल के वहां से निकलने वाले बच्चे बहुत बड़े-बड़े स्कूल्स में भी उन्होंने दाखिला लिया। विद्यालय खोलकर लेखिका ने दिखा दिया कि वे अपने प्रयास से में कभी असफल नहीं हो सकती, परंतु लेखिका स्वयं को अपनी छोटी बहन रेणु से कमतर आंकती थी। अब उन्होंने भाई स्कूल खोलना कोई बहुत छोटा काम नहीं होता, बहुत मेहनत लगती है, बहुत आपको करनी पड़ती है, समझ बूझ के साथ करना पड़ता है। उन्होंने विद्यालय खोला और उन्होंने बताया कि वो किसी से कमतर नहीं है, वो जो भी चाहे ठाने वो कर सकती हैं। लेकिन उनकी जो छोटी बहन रेणु थी वो हमेशा अपने आप को उससे कमतर मानती थी। वे एक अन्य घटना का स्मरण करते हुए लिखती हैं कि दिल्ली में 1950 के अंतिम दौर में 9 इंच तेज बारिश हुई तथा चारों तरफ पानी भर गया। रेणु की स्कूल बस नहीं आई। तो अब ये वो क्यों ऐसा समझती हैं, क्यों उनको लगता था कि रेणु ज़्यादा अच्छी है और हम नहीं हैं, तो उसका उसको बताने के लिए उन्होंने एक घटना को सामने रखा। वो घटना क्या थी, सन 1950 में दिल्ली में बहुत ज़्यादा बारिश हुई, यानी कि 9 इंच के करीब बारिश हुई। और उस बारिश में क्या हुआ कि रेणु की बस नहीं आई। जाहिर सी बात है इतनी बारिश होगी तो उसकी स्कूल बस नहीं आई। सबने कहा कि स्कूल बंद होगा अतः वह स्कूल ना जाए, किंतु वह ना मानी। अब जाहिर सी बात है इतनी बारिश में स्कूल कौन खोलेगा। अब पहले की तरह ये थोड़ी ना मोबाइल और फोन वगैरह होते थे कि सबको मैसेज आ जाए कि भाई today is rainy day holiday, ऐसा नहीं होता था। तो क्या हुआ, सबने बोला कि भाई इतनी तेज बारिश हो रही है स्कूल बंद होगा, लेकिन रेणु नहीं मानी। तो उसने क्या किया, अपनी धुन की पक्की वह दो मील पैदल चलकर स्कूल गई और स्कूल बंद होने पर वापस लौट कर आई। मतलब अब उसको धुन थी कि नहीं मैं देखूंगी पहले स्कूल बंद है कि नहीं, किसी की बात उसने नहीं मानी और वो दो मील पैदल चल के इतनी बारिश में भरे पानी में वो चल के गई और वहां जब उन्होंने देखा कि स्कूल बंद है तो फिर दो मील चल के वापस आई। मतलब दो मील चल के जाना और उसी कठिन परिस्थितियों में दो मील चल के वापस आना। वो वापस आई और उन्होंने तब अपने आप को संतुष्ट किया कि हाँ ऐसा था कि स्कूल, तो आप सबने बोला स्कूल बंद था।
लेखिका मानती हैं कि अपनी धुन में मशिल की ओर चलते हुए, मंजिल की ओर चलते जाने का और अकेलेपन का कुछ और भी मजा होता है। अब इस वक्तव्य पे उन्होंने एक बोला कि अपनी धुन में मंजिल पाना, मंजिल चाहे कुछ भी हो, हम डिसाइड नहीं कर रहे कि हम हर किसी के इंसान के हर कोई एक मंजिल होती है, तो उनका कहने का मतलब था कि हम कोई भी मंजिल डिसाइड कर लें, कुछ भी कर लें, तो अगर हम उसमें बगैर सोचे अपनी धुन में चलते रहें और बुरी मशक्कत के बाद उस मंजिल को पा लें तो उसका मज़ा सिर्फ हम समझ सकते हैं, कोई और नहीं समझ सकता। मतलब अगर हमने कोई चीज़ सोची है और उसके लिए खूब मेहनत करी है और मेहनत करने पर वो चीज़ हमें हासिल हो जाए तो उसका जो मज़ा है वो कोई और सोच ही नहीं सकता। तो यहाँ पर हमारा ये पाठ खत्म हुआ, जहाँ पर हमने आपको ये पूरा सार, पाठ का एक सार बताया। हमने आपसे पहले भी कहा कि बहुत ही बारीकियां हैं इस चैप्टर के अंदर, चाहे भाई बहनों के नाम हो, चाहे उन्होंने किस फील्ड में काम किया वो हो, दादी परदादी, नानी, माँ, पिताजी, नाना, इन सब के प्रोफेशन हो या उनकी सोच हो, कहीं से कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है। इसलिए आप बहुत ध्यान पूर्वक चीज़ों को पढ़िए, चैप्टर को रीड करना बहुत ज़रूरी है। इसलिए जब भी आप किसी भी सब्जेक्ट्स में देखिए, एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चन के लिए जब भी आते हैं तो उनके लिए आपको बहुत अच्छे से रीड करना बहुत ज़रूरी होता है। हम आ गए अपना पाठ मेरे संग की औरतों के प्रश्न उत्तर लेकर। अभी हमने आपको इस पाठ का पूरा सार समझाया कि इस पाठ के अंदर है क्या, समरी हमने पूरी आपको क्लियर करी, साथ में आपको कुछ चीज़ें मैंने समझने के लिए भी बोली कि बहुत ज़रूरी है इनके भाई बहनों, नाना नानी, परदादा दादी और माता जी, इन सब चीज़ों के बारे में जो छोटी छोटी बातें इस चैप्टर के अंदर कही गई और ये बाकी चैप्टर से कहीं ज़्यादा दी गई हैं, इसलिए हम आपको ये चैप्टर बहुत केयरफुली रीड करने के लिए बोल रहे हैं, क्योंकि हम जो आपको अभी समझाने जा रहे हैं वो जो बुक में जो क्वेश्चंस दिए हैं हम आपको वो चीज़ क्लियर कर रहे हैं, वो चीज़ समझा रहे हैं, लेकिन एमसीक्यूज कहाँ से पूछे जाएंगे, कैसे किए जाएंगे, तो उसके लिए चैप्टर का रीड करना बहुत ज़रूरी है। ये आएंगे जो हम आपको समझाने जा रहे हैं, इनमें से तो क्वेश्चन आएंगे, लेकिन साथ में एमसीक्यूज कहीं से भी आ सकते हैं, इसलिए सभी चैप्टर्स बहुत ही केयरफुली रीड करिए। चलिए देखते हैं अब इस पार्ट के Question Answers क्या हैं। हमने आपको पहले ही बताया कि ये पाठ लेखिका मृदुला गर्ग द्वारा लिखा गया है। उसमें उन्होंने आपको बताया कि उनके साथ ही जितनी औरतें हैं उनके बारे में, मतलब जैसे उनकी नानी, माँ और उनकी परदादी, उनकी बहनें, इन सब की क्या-क्या व्यक्तित्व रहा, ये सब चीज़ें उन्होंने समझाई और खुद उन्होंने अपने बारे में भी थोड़ी चीज़ें हमको समझाई। अब वो सारी चीज़ें हम आपको समझा चुके हैं। अब ये हम देखते हैं कि Question Answers में आपसे क्या पूछा गया। तो पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया, लेखिका ने अपनी नानी को कभी देखा भी नहीं, फिर भी उनके व्यक्तित्व से वे क्यों प्रभावित हैं।
क्यों? उन्होंने तो देखा नहीं, उनके पैदा होने से पहले ही उनकी नानी का देहावसान हो गया। अब ऐसा क्यों था कि वो इतनी प्रभावित थी? कारण क्या था? उन्होंने जो बातें सुनी थी वो उनको अत्यधिक प्रभावित कर रही थी। देश के प्रति लगाव, उनके पति खुद के क्या थे, वो कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से बैरिस्ट्री पढ़ी थी। उनके ऊपर विदेशी शान शौकत का बहुत ज़्यादा प्रभाव प्रसार था और घर में भी ये चीज़ चीज़ों का चलन था। लेकिन इन सब के होते हुए भी नानी एक भारतीय नारी की तरह अपना जीवन व्यतीत करती थी, हिंदुत्व को ज़्यादा महत्व देती थी, अपनी परंपरा अपनी संस्कृति का निर्वाह करती थी। ये सारी चीज़ें हमने आपको बताई थी, तो उन्हीं को आपको इस आंसर में लिखना है। तो आप उसको कैसे लिखेंगे, चलिए देखते हैं। लेखिका की नानी अपनी बेटी का विवाह एक क्रांतिकारी से करने की इच्छुक थी, इसलिए नानी ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में प्रसिद्ध क्रांतिकारी प्यारेलाल शर्मा से भेंट की थी। उस भेंट में उन्होंने यह इच्छा प्रकट की थी कि वे अपनी बेटी की शादी किसी क्रांतिकारी से करवाना चाहती हैं। इस घटना से उनका देश के प्रति अटूट प्रेम पता चलता है। तो क्या हुआ, पति क्या थे, वो अंग्रेजों की शान शौकत से प्रभावित थे, तो इसलिए उन्होंने क्या कहा, उन्होंने सोचा कि अगर मेरी बेटी की शादी अगर मेरे पति द्वारा करवाई जाएगी तो वो अपने जैसा ही पति यानी विदेशी सभ्यता से जो प्रभावित व्यक्ति है ऐसा पति ढूंढेंगे। तो उन्होंने क्या कहा कि हम इनसे ना करके, उनके एक मित्र थे, उनके जो पिताजी थे यानी नाना जो थे, नाना जी के एक मित्र थे प्यारे लाल जी। प्यारे लाल जी से उन्होंने भेंट करी। प्यारे लाल जी खुद एक स्वतंत्रता सेनानी यानी कि क्रांतिकारी थे। तो उनसे कहा कि मेरी बेटी की विवाह की जिम्मेदारी मैं आप पर देती हूँ कि आप जैस आप अपने जैसा ही एक वर का चयन करें और उसी से मैं अपनी पुत्री का विवाह करूंगी। तो इस बात से ये पता चलता है कि उनका अपने देश के प्रति कितना ज्यादा लगाव था, वो कितना लगाव रखती थी। सेकंड है, जीवन भर पर्दे में रहकर भी उन्होंने अपनी बेटी की भलाई के लिए पर पुरुष से मिलने की हिम्मत की। इससे उनके साहसी व्यक्तित्व और मन में सुलगती स्वतंत्रता की भावना का पता चलता है। भाई एक वे भारतीय नारी थी, तो उस समय की परंपरा क्या थी कि हमेशा घूंघट में रहते थे, अपने हस्बैंड के अलावा किसी और को शक्ल नहीं दिखाते थे। सारी उम्र उन्होंने इस चीज को किया, लेकिन जब एंड का समय आया, मतलब जब वो इतना बुजुर्ग हो, वो बुजुर्ग वाली एज पे आ गई, तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने बोला कि नहीं, अब मैं अपनी बेटी के लिए इन परंपराओं को भी अलग कर सकती हूँ। और उन्होंने हिम्मत दिखाते हुए जो है पर पुरुष के सामने आकर अपनी बात रखी और मनवाई भी। तो इससे वो उनके हिम्मती और साहसी होने का पता चलता है। फिर नेक्स्ट आता है हमारा, लेखिका की नानी भले अनपढ़, पुराने ढंग और हमेशा पर्दे में रहने वाली महिला रही हूँ, परंतु अपनी निजी जिंदगी में वे आज़ाद विचारों वाली महिला थी। उन्होंने कभी भी नाना जी के विचारों का अंधा अनुकरण नहीं किया।
बल्कि अपने हिसाब से अपना जीवन बताया। कहने का मतलब है कि वो होता ना परंपरा, अनपढ़ थी, कुछ नहीं जानती थी, सारा दिन किया, लेकिन समझदार थी, चीजों में अच्छा बुरा भला जानती थी, समझती थी। तो अब उसका नतीजा क्या हुआ कि उन्होंने अब उनके पिता जो पति थे वो ब्रिटिश सभ्यता से प्रभावित थे, तो उन्होंने उसका अंधा अनुकरण ना करते हुए अपनी एक आइडेंटिटी बना के रखी। तो ये सारे पॉइंट्स हम उसमें लिख मेंशन कर सकते हैं इस क्वेश्चन में। सेकंड क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, लेखिका के नानी की आजादी के आंदोलन में किस प्रकार की भागीदारी रही। लेखिका की नानी माना कि वो घर में रहती थी, लेकिन उन्होंने आंदोलन में भी पार्ट किया, जो क्रांतिकारी आंदोलन होते थे, जो स्वतंत्रता सेनानी करते थे, तो उस आंदोलन में उन्होंने किस प्रकार पार्ट किया। लेखिका की नानी की वैसे तो प्रत्यक्ष रूप से आजादी के आंदोलन में किसी प्रकार की भाग-, भागीदारी नहीं रही, मतलब प्रत्यक्ष मतलब खुद जाके वो किसी रैली में शामिल हो, कहीं कोई का किसी अंग्रेज को मारे या कुछ करे, ऐसा प्रत्यक्ष उन्होंने नहीं किया। वो जितना भी था अप्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष मतलब सामने से नहीं किया, पीछे से सपोर्ट किया। कैसे किया? उन्होंने स्वतंत्रता की भावना को मन ही मन में पनपने दिया। उन्होंने कभी पति के अंग्रेजी शौक को स्वीकार नहीं किया। उनके पति अंग्रेजों के भक्त थे, फिर भी नानी ने कभी भी अंग्रेजों की जीवन शैली को नहीं अपनाया। तो होता है ना भाई, हमारे देश की जो सभ्यता है वही अपने आप में बहुत है, हम दूसरे की सभ्यता क्यों अपनाएं, तो उन्होंने वो नहीं अपनाई। नानी ने अपनी बेटी की शादी क्रांतिकारी से करने की इच्छा व्यक्त की, जिससे उनके देश की भा-, देश के प्रति प्रेम की भावना का पता चलता है। उनका सबसे बड़ा योगदान यह रहा कि इस विवाह की घटना से एक उदाहरण प्रस्तुत किया कि देश में क्रांतिकारियों की को भी बड़ी प्रेरणा प्रदान की। अन्य लोग भी इस कार्य में उनके साथ रहे। इस तरह अप्रत्यक्ष रूप से लेखिका की नानी की स्वतंत्रता आंदोलन में भागीदारी रही। कहने का मतलब है कि जरूरी नहीं है कि हम अपने देश के प्रति प्रेम दिखाने के लिए जरूरी नहीं है कि बॉर्डर पे जाएं और लड़ें। हम देश में रहकर भी ऐसे बहुत से काम कर सकते हैं जो हमारे देश के लिए फायदेमंद हो। तो यही काम उनकी नानी ने किया। नानी अंग्रेजों को पसंद नहीं करती थी, अपने देश से प्रेम करती थी। तो उन्होंने क्या किया, उन सब चीजों को अपनाया ही नहीं जो अंग्रेजी चीजें थी, उन्होंने अपने भारतीय समाज को अपनाया। फिर जब शादी करने की बारी आई तो उन्होंने बोला नहीं, जो स्वतंत्रता सेनानी यानी क्रांतिकारी है हम उसी से ही शादी करेंगे। तो इससे देश के प्रति उनके प्रेम, आदर, सम्मान की भावना भी हमको प्रकट होती दिखती है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं किस तरह से प्रत्यक्ष नहीं अप्रत्यक्ष रूप से जो है नानी ने क्रांति, क्रांतिकारी आंदोलन में अपना पार्ट दिया।
अब नेक्स्ट आपका आया क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन हमारा दो पार्ट्स में है। पहला पार्ट है, याद रखिए जब दो पार्ट्स में दिया गया तो एक वक्तव्य दिया जाएगा, उसी पे आपसे दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो पहला क्या उन्होंने दिया, लेखिका की मां परंपरा का निर्वाह ना करते हुए भी सबके दिलों पर राज करती थी, इस कथन के आलोक में। आलोक में मतलब इसी कथन पे आधारित आपसे प्रश्न पूछा गया। क्या प्रश्न है आपका, लेखिका की मां की विशेषताएं बताइए। तो पहला तो ये आपको ये दिया गया सेंटेंस, अब यहाँ पे नानी नहीं माँ के बारे में पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। तो अपने आप को रिफ्रेश करते चलिए कि अभी तक हम नानी के बारे में बात कर रहे थे, अब माँ के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो क्या हुआ, परंपरा की निर्वाह ना करते हुए सबके दिलों पर, मतलब एक भारतीय माँ क्या करती है, अपने बच्चों की देखभाल करना, परिवार को देखना, सब करना, इन सब चीजों को उनकी माँ फॉलो नहीं करती थी, लेकिन इस ये सब फॉलो ना करने के बावजूद भी वो सबके दिलों पर राज करती थी। वो क्या, वो ऐसा क्यों था? तो हम चलिए यहाँ लिखते हैं, लेखिका की माँ दुबली पतली सुंदर स्त्री थी, इस कारण लेखिका ने उन्हें परिजात बताया है। परिजात मतलब एक सुंदर, यानी परियों में जन्म लेने वाली एक सुंदर स्त्री बताया है। वे हमेशा खद्दर की साड़ी पहनती थी। वे आजीवन गांधी जी के सिद्धांतों का पालन करती रही, यानी कि वो हमेशा से खद्दर की साड़ी पहनती थी और गांधीवादी परंपराओं की जो है वो बहुत अधिक प्रेरक थी और उन्हीं का पालन करती थी। लेखिका की माँ कभी किसी की गोपनीय बातों को प्रकट नहीं करती थी। वे सत्यवादी, ईमानदार, नाजुक मिजाज और आज़ादी के प्रति जुनून रखने वाली महिला थी। तो क्या उन्होंने बताया कि होता है ना सीक्रेट्स अपने अंदर रख लेना, मगर तब भी हम किसी के सामने जाकर बोल देते हैं, मगर उनकी माँ ऐसी नहीं थी। सीक्रेट्स अपने अंदर रखती थी, ईमानदार थी, बहुत ही सेंसिटिव लेडी थी। तो इस तरीके से वो दूसरों के दिलों पे बहुत जल्दी ही राज करने लगती थी। लेखिका की माँ ने आम भारतीय महिलाओं की तरह बच्चे संभालना, घर गृहस्थी और खाना पकाने की जिम्मेदारी को नहीं उठाया। उन्हें पुस्तक पढ़ने का शौक था। तो क्या था, जैसे जो एक होता है जिम्मेदारियां, घर की जिम्मेदारियां, वो उन्होंने कभी नहीं उठाई। वो पुस्तकों में हमेशा उलझी रहती थी, किताबें पढ़ने का उनको बहुत शौक था। उनका व्यक्तित्व इतना प्रभावी था कि ठोस कामों में ना केवल उनकी राय ली जाती थी बल्कि उनका शत प्रतिशत पालन भी किया जाता था। मतलब उनके डिसीजन, ये सब चीजें इतने ज्यादा इफेक्टिव रहते थे कि घर में अगर कोई भी महत्वपूर्ण फैसला लेना हो तो उनसे जरूर पूछा जाता था और जो उनकी राय होती थी उस पर फॉलो भी किया जाता था, क्योंकि वो एक बहुत ही सशक्त लेडी थी। वो प्रैक्टिकली लाइफ जीती, इमोशनली नहीं। तो हमारे फैसले क्या होते हैं ना, आप प्रैक्टिकली फैसले लीजिए। प्रैक्टिकली मतलब दिमाग से सोच समझ के लीजिए, क्योंकि जब हम दिल से लेते हैं तो मोस्टली अभी हम नहीं गलत हो जाते हैं। तो उन्होंने बताया कि वो इतनी सशक्त थी कि उनके लिए गए फैसले हमेशा सही रहते थे।
अब उसी वक्तव्य पे हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या है, लेखिका की दादी के घर के माहौल का शब्द चित्र अंकित कीजिए। तो वक्तव्य वही है, देखिए क्या है, लेखिका की मां परंपरा का निर्वहन करते हुए भी सबके दिलों पर राज करती थी। इस कथन के आलोक में आपको क्या क्वेश्चन पूछा गया, लेखिका की दादी के घर के माहौल का शब्द चित्र अंकित कीजिए। मतलब अब माँ तो शादी करके कहाँ आई, दादी के घर में आएगी ना, तो दादी के घर का क्या माहौल था, इस चीज का हमें जो है वो एक चित्रण प्रस्तुत करना है। तो उनको बताया था कि माँ, उनकी दादी जो थी वो बिल्कुल अलग ही थी। उन्होंने सब मांग, सब मानते थे ना कि हमारे घर में लड़का हो लड़का हो, मगर उन्होंने क्या मन्नत मांगी थी मंदिरों में जाकर कि मेरे घर में पहली जो है वो कन्या पैदा हो, मतलब कि लड़की पैदा हो। तो वो माहौल कैसा था। अब क्या था, लेखिका की दादी का घर का माहौल उस समय की प्रचलित मान्यताओं से काफी अलग था। प्रचलित मान्यताएं बताई ना, सब लड़के मांगते थे, लेकिन उनका, उनकी सोच, उनकी विचारधारा बिल्कुल भी अलग थी। दादी के घर में सब लोगों को अपनी मर्जी के अनुसार चलने की आजादी थी। घर में पुत्र पुत्री में भेदभाव नहीं किया जाता था। स्वयं लेखिका की दादी ने अपनी बहू की पहली संतान बेटी ही मांगी थी, हमने आपको बताया था। घर का माहौल भी काफी धार्मिक, स्त्रियों को उचित सम्मान देने वाला और साहित्यिक था। कोई किसी के निजी कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करता था, जैसे एक दूसरे के पत्र भी नहीं पढ़ता था। तो ये घर के माहौल, छोटी-छोटी चीजें जो हैं वो आपको डायरेक्टली चैप्टर में नहीं मिलेंगी, वो इनडायरेक्टली लिखी होंगी और आपको उन सब चीजों को समझ के यहाँ पर ये लिखना है। तो वहां पर प्राइवेट लाइफ थी, स्त्री पुरुष का बराबर सम्मान था, ऐसा नहीं कि स्त्री हैं तो घर के अंदर ही रहें, ऐसा नहीं। अगर आप बाहर निकलकर काम करना चाहते हैं तो आप बाहर भी जाइए, वर्क करिए, आपके लिए सब कुछ फ्रीडम थी। तो वो एक इक्वालिटी उस घर के अंदर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप अपनी कल्पना से लिखिए कि परदादी ने पतोहू के पहले बच्चे के रूप में लड़की पैदा होने की मन्नत क्यों मांगी। आप इस बारे में क्या विचारधारा रखते हैं, आपने ऐसा क्यों सोचा कि ऐसा क्यों सोचा होगा उन्होंने, तो ये चीजें हमें यहाँ पर देनी। क्या लेखिका की दादी स्वतंत्र विचारों वाली साहसी महिला थी, उन्हें लीक से अलग हटकर चलने की आदत थी। उस समय लड़के की चाह, लड़की की चाह रखना मेरे अनुसार उनके साहस और लीक से हटके चलने की सोच थी। तो यहाँ पर क्या चीज आपको बताई जा रही है कि वो क्यों डिफरेंट थी, ये चीज अपनी सोच के हिसाब से लिखना है। यहाँ पर हमने अपनी सोच के हिसाब से लिखा है, इसको आप अपनी सोच के, आप क्यों ऐसा सोचते हैं कि उन्होंने ऐसा सोचा होगा, तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डराने, धमकाने, उपदेश देने या दबाव डालने की जगह सहजता से किसी को भी सही राह पर लाया जा सकता है।
पाठ के आधार पर तर्क सहित उत्तर दीजिए, यानी डराने धमकाने या आदेश देने से ही नहीं, हम समझाने और प्यार से भी किसी को सही जगह पर ला सकते हैं। तो ऐसा क्यों? डराने धमकाने, उपदेश देने या दबाव डालने की जगह सहजता से किसी को भी सही राह पर लाया जा सकता है। यह बात हमें लेखिका की माता द्वारा चोर के पकड़े जाने पर उसके साथ किए गए व्यवहार से पता चलता है। वो हमने बताया था ना, रात में जो है वो रूम में सो रही थी और एकदम से क्या हुआ, चोर आ गया। तो चोर आने से क्या हुआ, उन्होंने उसको बोला जबरदस्ती बहुत हट करके कहा नहीं तुम मेरे लिए एक लोटा पानी लेकर आओ। तो वो एक लोटा पानी लेके आता है, आधा खुद पीती है और आधा क्या करती है, चोर को पिला देती है। तो मुझसे बोलते हैं कि तुमने तो हमारा झूठा पी लिया, अब हम दोनों में माँ बेटे का रिश्ता हो गया। अब ये तुम्हारी मर्जी है कि या तो तुम खेती करो या तुम चोरी करो। तो वो बेचारा भला आदमी मारे डर के उसने चोरी छोड़ के खेती बाड़ी करना शुरू कर दिया था। तो इस तरह क्या उन्होंने प्यार से मॉरलाइज करके उसकी चोरी छुड़वा के उसे एक अच्छा इंसान बना दिया था। तो ये वही वक्तव्य है जिसपे हमें आपको बताना है। चोर के पकड़े जाने पर लेखिका की माँ ने ना तो चोर को पकड़ा ना पिटवाया, बल्कि उसे सेवा ली और अपना पुत्र बना लिया। उसके पकड़े जाने पर उसने उसे उपदेश भी नहीं दिया। उसने इतना ही कहा कि अब तुम्हारी मर्जी, चाहे चोरी करो या खेती। उसके इस विश्वास और सहज भावना से चोर का हृदय परिवर्तित हो गया। उसने सदा के लिए चोरी छोड़ दी, खेती को अपना लिया। यदि वे चोर के साथ बुरा बर्ताव करती या मारपीट करती तो चोर सुधरने के बजाय और भी गलत रास्ते पर चल पड़ सकता था। तो यहाँ पर क्या है कि उन्होंने अगर हम मारते पीटते तो शायद वो और गलत रास्ते पे चोर के बाद डकैती, कत्ल, खून और भी आगे कर सकता था, लेकिन उन्होंने प्यार से उसको समझाया और उससे चोरी छुड़वा दी। तो वो वक्तव्य आप यहाँ पर लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, शिक्षा बच्चों का जन्म सिद्ध अधिकार है। इस दिशा में लेखिका के प्रयासों का उल्लेख कीजिए। उन्होंने बहुत से प्रयास किए थे, शिक्षा को बहुत महत्व दिया। इस दिशा में लेखिका ने निम्न प्रयास किए। शादी के बाद जब लेखिका को कर्नाटक के छोटे से कस्बे बागलकोट में रहना पड़ा तो वहां उनके बच्चों के पढ़ने की कोई उचित व्यवस्था नहीं थी। अतः लेखिका ने वहां अंग्रेजी माध्यम स्कूल खुलवाने के लिए बिशप से प्रार्थना की, परंतु जब बिशप तैयार नहीं हुए तो उन्होंने अपनी कोशिशों से कुछ उत्साही लोगों की मदद से स्कूल खोला, उसे सरकारी मान्यता दिलवाई, जिससे स्थानीय बच्चों को शिक्षा से दूर ना रहना पड़े। तो ट्रांसफर हो गया था, तो वहां पर उन्होंने बहुत कोशिश करी कि जो है ना एक अच्छा स्कूल खुल जाए, लेकिन नहीं हुआ। फिर उन्होंने खुद स्कूल खोला, बिशप से मतलब मिशनरी स्कूल खोलने की करी थी अपील, लेकिन जब नहीं खुल पाया तो उन्होंने खुद एक स्कूल खोला और वहां पे उनके बच्चे और आसपास के अफसरों के बच्चे पढ़े और बहुत ही ज्यादा उस एरिया के बच्चों को शिक्षा का फायदा हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पाठ के आधार पर लिखिए कि जीवन में कैसे इंसानों को अधिक श्रद्धा भाव से देखा जाता है। पाठ याद रखिएगा, हमें अपने भाव नहीं, पाठ हमने पूरा पढ़ लिया तो उसके आधार पर कौन सी घटना का वक्तव्य यहाँ पर हमें प्रस्तुत करनी है ये बताना होगा। प्रस्तुत पाठ के आधार पर कहा जा सकता है कि ऊंची निस्वार्थ भावना वाले दृढ़ संकल्पी लोगों को श्रद्धा से देखा जाता है। जो लोग कभी झूठ नहीं बोलते और सच का साथ देते हैं, जो किसी की बात को इधर उधर नहीं करते, जिनके इरादे मजबूत होते हैं, वे हीन भावना से ग्रसित नहीं होते तथा जिनका व्यक्तित्व तो सरल, सहज और पारदर्शी होता है। जो लोग सद्भावना से व्यवहार करते हैं तथा आवश्यकता पड़ने पर गलत रूढ़ियों को तोड़ डालने की हिम्मत रखते हैं और एक नवीन उदाहरण रखते हैं, उन्हें पूरा समाज श्रद्धा भाव से देखता है। तो यहाँ पर जो देखा हमने सुना, जो भी हमने इस आपको पाठ में बताया, यहाँ पर क्या बताया गया, उनके नानी और माँ के स्वभाव की बातें, यानी कि हम अपनी परंपराओं का निर्वाह कर रहे हैं, जरूरी नहीं है कि हम दूसरी चीजों को अपनाएं। माँ भी क्या थी, दृढ़ संकल्पीय संकल्पीय थी और हर एक चीजों को बहुत ही मजबूत तरीके से निर्णयों को लेती थी। तो ये वाला आप पूरी बात, मतलब वहां की औरतें जो, अब उसी तरह उनकी बहन भी दृढ़ संकल्पी थी, जो जो रेणु थी, वे इतनी भरी बारिश में वो गई दो मील पैदल चल के और वापस आई। तो सारी चीजें वहां पर, ये सारी चीजें आपको मर्ज करके इस आंसर में लिखनी है। अब हमारा लास्ट है, सच अकेलेपन का मजा ही कुछ और है। इस कथन के आधार पर लेखिका की बहन एवं लेखिका के व्यक्तित्व के बारे में अपने विचार व्यक्त कीजिए। उन्होंने एक वक्तव्य बोला था, उसके आधार पर विचार व्यक्त करने क्या लेखिका और उनकी बहन जो सोचती थी उसे पूरा करके ही दम लेती थी। उनकी बहन बड़ी जिद्दी थी, परंतु उनके जिद्दीपन ने उनका दृढ़ निश्चय स्वभाव झलकता है। अत्यधिक बारिश होने के बावजूद, सबके मना करने के बावजूद लेखिका की बहन विद्यालय जाती हैं, गाड़ी होते हुए भी पैदल जाना पसंद करती हैं। और दूसरी ओर लेखिका जब डालमिया नगर में रहती हैं तब उन्होंने स्त्री पुरुष के नाटकों द्वारा सामाजिक कार्यों के लिए धन एकत्रित किया, कर्नाटक में स्कूल खोला। ये सारी बातें बातें लेखिका के स्वतंत्र व्यक्तित्व, हिम्मत, धैर्य और लीक से हटकर अपनी अलग राह चलने वाले तथा अलग पहचान बनाने वाले व्यक्तित्व की ओर संकेत करती हैं। तो यहाँ पर क्या अकेलेपन का मजा ही कुछ और है, मतलब क्या है, जरूरी नहीं है कि हमें हर काम के लिए एक सपोर्ट चाहिए, हम चाहें तो अपने दृढ़ संकल्प से जो भी चाहें वो पूर्ण कर सकते हैं। तो इसमें जो भी चीज रहा, उनकी नानी को उनकी माता की विवाह के लिए सपोर्ट नहीं मिल रहा था, उन्होंने अकेले निकलकर प्यारे लाल जी के साथ मिलकर अपनी अपनी मर्जी से अपनी बेटी की शादी करी। माँ दृढ़ संकल्पी थी संकल्पीय थी, उन्होंने भारतीय नारी की पूरा व्यक्तित्व ना निभाते हुए एक ऐसा अपने घर में अपनी एक सिचुएशन बनाई, पोजीशन बनाई हुई थी कि हर कोई उनसे पूछकर ही काम करता था।
लेखिका भी दृढ़ संकल्प थी, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक स्कूल खोला बिशप सिप्रियन तकरी ने, लेकिन नहीं हुआ। उनकी बहनें भी, तो वो सारी चीजें आपको मिलाकर इस वाले आंसर में बतानी है कि कैसे उनकी माँ, नानी, लेखिका, उनकी बहनें सब ये सारी चीजें कर रही थी। तो इस तरीके से हमने इस पार्ट को यहाँ पर खत्म किया। हमने आपको हर एक चीज की बारीकी बताई। जरूरी नहीं है कि जो आंसर लिखे गए हैं आप डिटो वही आंसर एकदम रट के लिखो, समझ कर हर एक आंसर किया जा सकता है, मगर उसके लिए पार्ट का समझना जरूरी है। पार्ट समझ चुके, आंसर क्वेश्चन आंसर हमने समझा दिए, इनको आप अपने तरीके से लिख सकते हैं। मगर लिखने से पहले ध्यान रखिएगा, आपको हमेशा हर आंसर शुद्ध भाषा में लिखनी है, कुछ वजन लाने हैं, कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स आपको समझने हैं जो आप इन आंसर्स में लिखेंगे, क्योंकि अब आप एक बड़ी क्लास में हैं, तो ये सारी चीजें आपको करनी है। तो अपना नेक्स्ट चैप्टर लेकर हम जल्दी ही फिर से आएंगे आपके सामने, और आपको हम ये उम्मीद करते हैं ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you, bye bye.